किचन टिप्स बहुत ही यूसफुल है जो आपके घर और किचन के काम को बहुत ही आसान करेंगे तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं जब टूथ पेस्ट खतम हो जाता है तो इसके ट्यूब को हम फेक देते हैं मगर ऐसी गलती ना करें यह जो ट्यूब है यह बहुत ही काम का और रहता है और इसके अंदर हम धे सारे सारी को रख सकते हैं मतलब बिना और मिना के भी आप सारी को अच्छे से और्गनाईज कर सकते हैं एक टूष्ट पेस्ट के ट्यूब में रख सकते हैं और इसके अंदर जो भी थोड़ बद टूस्ट पेस्ट है उसे भी यूज़ कर लेंगे क्योंकि वह वेस्टी होता है अगर हम इसे फेक देते हैं तो हमें सबसे पहले इसे इस तरीके से कट कर लेना है यह देखिए आप इसके पत्ते पत्ते से पीस काट लीजिए इस तरह से यहां पर आप देख सकते हैं मैंने इसे अच्छे से पुरा कट कर लिया है अब इसके ढगकन को हम साईर में रख देंगे और इसे इस तरीके से खो इसे तूट पेस्ट के ट्यूब को डाल देंगे इसे अच्छ से रब करते हुए दोलेंगे यानि इसमें जो तूट पेस्ट लगा है हम इसे अच्छ से इस पानी से दोलेंगे तो देखिए हमने इसे अच्छ से दोलिया है पुरा और जितना भी toothpaste है वो पूरा कपूरा पानी में आ गया है उसे हम अच्छे से धो करके साइड में रख देंगे सुखने के लिए और जो पानी में toothpaste है उसे अच्छे से mix करना है ताकि उसमें गुठली नहीं होना चाहिए अब हम इसे एक spray bottle में भरेंगे उसके लिए हमें कोई भी एक spray bottle लेना है तो देखिए हमने यहाँ पर इसे इसके अंदर डाल दिया है अब चलिए मैं आपको इसे यूज करके दिखाती हूँ उसके बाद हम toothpaste की ट्यूब का भी यूज करेंगे सारी रखनी के लिए तो फ्रेंड्स किचन में हम लोग तो अनेक प्रकार की recipe बनाते हैं खाना बनाते हैं तेल की जो छीटे आती है वो पूरा गैस चुले की ऊपर आता है और side की दिवारों पर भी आ जाता है तो इसे clean करने के लिए बहुत ही अच्छा trick बताती हूँ जिसे यह बहुत अच्छे से साफ भी हो जाएगा और sign भी आएगा साथ ही साथ एकदम नहीं जैसे हो जाएगा तो इसके लिए हमें लेना है थोगा सा newspaper नियूस पेपर से हमें इसे clean करना है अब हम जो spray बना करके रखे है उसे गैस चुले पर अच्छे से spray करेंगे उसके ब अच्छे से चमकने लगेगा ऐसे आप कितने भी अच्छे से साफ करें वह sign नहीं आता है जो हमें चाहिए रहता है आप एक बार इस तरीके से साफ करके देखेगा बहुत अच्छे से साफ हो जाता है और हमें ज्यादा पानी भी डानले के ज़रत नहीं है वैसे हमने paper से पानी काम ब Boys Glurst Glank को साफ़ कर नहीं पड़ी और नहीं में ज्यादा मेहनद करना पड़ा, अर नहीं की ज्यादा टाम डगा, से ब्लस गश साफह कर सकते हैं। ऑप काज को साफ यं। साफ सकते हैं। आप इसे mirror पे अच्छे से स्प्रे करिए और इसके बाद फिर newspaper से साफ कर दीजिए आपके घर में किसी भी तरह के mirror है तो आप इसे stick से साफ कर सकती है बहुत ही अच्छे से mirror साफ हो जाता है इन्हें clear देखता है साफ करने के बाद यहाँ पे मैंने mirror को अच्छे से पोच लिया है आप देख सकते हैं कितने अच्छे से साफ हो गया है तो यह बेकार का चीज है ना यह बहुत ही काम कराता है और हम इसे अंजाने में fake देते हैं इससे हमारा बहुत सारा बचत भी हो जाता है यह चोटी चोटी चीजे हम साफ करने के लिए कॉल इन वागेरा खरिदते हैं उसे खरिदने की जरुरत नहीं है आपको आप बस वीक में एक बार आप इसे इस तरीके से सफाई करके देखिए आपका घर हमेंसा चमकते रहेगा जो यह बचा हुआ है नहीं है बस आप इसे रख दिजएगा नेक्स टाम या फिरसे यूज़ कर सकते हैं या फिर आप इसे किचेन के समान को भी साफ कर सकती हैं जैसे कि आपके घर में आवन है या पिर मिकसर ग्राइनर है उसे भी आप इस ट्रिक से क्लीन कर सकते हैं अब इसे हम रखेंगे साइड में और अब तूटपेस के इस ट्यूब का यूज़ करेंगे सारी और कप्रे रखने के लिए तो आप देख सकते हैं यहां पर यह बहुत ही अच्छी सा सुख चुका है इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है अब हम क्या करेंगे ना इसको इस तरीके स पलट लेंगे यानि इसके अंदर के साइड को बाहर करेंगे और बाहर के साइड को अंदर आप सारे रिंग को इस तरीके से पलट करके यूज़ करें तो वह ज्यादा अच्छा लगेगा देखने में और यह पता भी नहीं चलेगा आपने इसे कैसे बनाया है किस चीज से ब करते हैं तो मगर हमें इसमें कई सारे हैंगर को हैंग करना है आप उसके लिए क्या करें पहले हैंगर को हैंग करने से पहले उसके उपर वाले हिसे में इस ट्यूब को डाल देंगे उसके बाद आप उसे दूसरे हैंगर जो है ना उसको उसमें जो रिंग है ना उसमें फसाना लेकिन ध्यान रखना है आपको दूसरे हैंगर में भी आपको पहले ही रिंग को डाल देना है जैसा कि मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ बस ऐसे ही करना है अगर आपके अलमीरा में कम जगह है तो आप एक होक लगाए और उसमें इस तरीके से हैंगर में करके कपरे या फिराल मीना नहीं है तो आप एक होग लगा करके इस तरीकर से कपर हैंग करने के बाद आप ऊपर से कपड़ गंदा भी नहीं होगा वीडियो कैसा लगा जरूर से कमेंट करके बताईएगा अगर वीडियो अच्छ लगा है तो प्लीज लाइक share and subscribe जरूर कीजिएगा ऐसे ही tips और tricks मैं हमेसा लाती रहती हूँ